इकाई दो, सिंधु संस्कृति की उत्पत्ति, विकास, निरंतरता तथा विशेषताएँ। दो दशमलव एक प्रस्तावना, दो दशमलव दो उद्देश्य, दो दशमलव तीन सिंधु सभ्यता की उत्पत्ति तथा विकास, दो दशमलव तीन दशमलव एक प्रथम विचारधारा, दो दशमलव तीन दशमलव दो द्वितीय विचारधारा, दो दशमलव तीन दशमलव तीन तृतीय विचारधारा, दो दशमलव तीन दशमलव चार चतुर्थ विचारधारा, दो दशमलव तीन दशमलव पाँच पंचम विचारधारा, दो दशमलव चार सिंधु सभ्यता की निरंतरता, दो दशमलव चार दशमलव एक धार्मिक जीवन में निरंतरता, दो दशमलव चार दशमलव दो सार्वजनिक एवं सामाजिक जीवन में निरंतरता, दो दशमलव चार दशमलव तीन आर्थिक जीवन में निरंतरता, दो दशमलव पाँच सिंधु सभ्यता की विशेषताएँ, दो दशमलव छह सारांश, दो दशमलव सात तकनीकी शब्दावली, दो दशमलव आठ स्वमूल्यांकित प्रश्नों के उत्तर, दो दशमलव नौ संदर्भ ग्रंथ सूची, दो दशमलव एक शून्य सहायक उपयोगी पाठ्य सामग्री, दो दशमलव एक एक निबंधात्मक प्रश्न। पृष्ठ बारह। दो दशमलव एक प्रस्तावना। पिछली इकाई में आपने सिंधु सभ्यता के विषय में सामान्य जानकारी प्राप्त की और सिंधु सभ्यता के विस्तार, क्षेत्र तथा कालक्रम का परिचय प्राप्त किया। विश्व की प्राचीनतम सभ्यताओं में से एक तथा इतने विस्तृत क्षेत्र में फैली इस सभ्यता की उत्पत्ति, विकास तथा निरंतरता के प्रति एक सहज जिज्ञासा उत्पन्न होती है। पुराविदों ने इस संदर्भ में व्यापक अध्ययन, विश्लेषण किया है और विश्व की विभिन्न समकालीन सभ्यताओं के साथ साम्य बैठाने की कोशिश की है। सिंधु सभ्यता एक अत्यधिक विकसित सभ्यता थी और जैसे कि आपको जानकारी है, ये विशाल क्षेत्र में फैली हुई थी। ये सभ्यता दीर्घकाल तक विकासमान रही और इसके अंतर्गत सिंधु नागरिकों ने आश्चर्यजनक उन्नति की। खुदाई से पता चलता है कि वे जिन भौतिक सुविधाओं का प्रयोग करते थे, उनमें से अनेक समकालीन विश्व की अन्य सभ्यताओं के नागरिकों को सुलभ नहीं थीं। विकास के इस उच्च स्तर को पाने में सिंधु नागरिकों को अवश्य दीर्घकाल का समय लगा होगा। लिपि की अनभिज्ञता के कारण सिंधु सभ्यता की उत्पत्ति की गुत्थी अभी भी सुलझ नहीं पाई है, क्योंकि हमारे पास साक्ष्य के रूप में एक नगरीय सभ्यता के अवशेष हैं और ये जानना अत्यधिक कठिन है कि सभ्यता का ये स्तर स्थानीय रूप से विकसित हुआ था या फिर सिंधु सभ्यता के निर्माता पूर्व से ही विकसित थे और किसी बाहरी स्थान से आकर उन्होंने यहाँ नगरीय सभ्यता का श्री गणेश किया। इस इकाई में हम इन्हीं तथ्यों पर चर्चा करेंगे और साथ ही सिंधु सभ्यता की निरंतरता एवं विशेषताओं पर भी बातें करेंगे। दो दशमलव तीन सिंधु सभ्यता की उत्पत्ति तथा विकास। सिंधु सभ्यता के उद्गम के विषय में पुरावशेषों की अपूर्णता और लिपि संबंधित अज्ञानता के कारण किसी निश्चित विचार को ग्रहण करना अभी संभव नहीं है। फिर भी सभ्यता के उद्गम के विषय में कुछ विचारधाराएँ महत्वपूर्ण एवं उल्लेखनीय हैं।
दो दशमलव तीन दशमलव एक, प्रथम विचारधारा। एक विचारधारा के अनुसार सिंधु संस्कृति और कुल्ली नाल तथा झोप संस्कृतियों के मध्य निश्चित संबंध है। दक्षिण मध्य बलूचिस्तान तथा लासबेला में नाल तथा प्रारंभिक कुल्ली संस्कृति के अवशेष प्राप्त होते हैं। झोप संस्कृति सुलेमान पहाड़ियों के पश्चिम में फली फूली थी। ये संस्कृतियाँ चतुर्थ या तृतीय सहस्राब्दी ईसा पूर्व में अस्तित्व में थीं। इन संस्कृतियों के मध्य संबंध बैठाने के लिए कुछ निश्चित प्रमाण दिए जाते हैं। जैसे सिंध में बाद के काल में कृषि का होना ये दर्शाता है कि बलूचिस्तान और दक्षिणी अफ़गानिस्तान की कुछ खेतीहर जनजातियाँ सिंध तक प्रवेश कर गई थीं। इसके अलावा उत्तर पूर्वी सिंध से प्राप्त कुछ प्रमाण ये दर्शाते हैं कि प्रारंभिक हड़प्पा सभ्यता की स्थानीय शैली उत्तरी तथा मध्य बलूचिस्तान से प्राप्त की गई थी। ये सभी सभ्यताएँ नदियों के किनारे पल्लवित हुई थीं और सभी कृषि पर आधारित थीं। इसके अलावा इस बात के भी प्रमाण हैं कि प्रारंभिक हड़प्पा बस्तियों ने बलूचिस्तान तथा झोप की संस्कृति के साथ एक लंबे काल तक स्थिर संबंध रखे थे। दक्षिण पश्चिम ईरान तथा कुल्ली सभ्यता के मृणभांडों तथा अन्य तथ्यों में समानताएँ हैं। इसके अलावा ईरानी तथा कुल्ली दोनों ही प्रकार के साक्ष्य सूर कोटड़ा से प्राप्त हुए हैं। धातु कार्मिक दक्षता भी कुल्ली नाल तथा हड़प्पा सभ्यता में समानता रखती है। झोप संस्कृति में मातृदेवी तथा लिंग के अवशेष भी प्राप्त होते हैं तथा साथ ही सांड आकृति जो कि सिंधु सभ्यता में दिखाई देती है, झोप संस्कृति में एक प्रिय विषय या चिन्ह के रूप में प्राप्त होती है। उपरोक्त तथ्यों के आधार पर निश्चित नहीं किया जा सकता है कि हड़प्पा सभ्यता का उद्गम बलूचिस्तान की सभ्यता से है। कोटदीजी से प्राप्त प्रारंभिक मृणभांड बलूचिस्तान के कृषक समुदाय के मृणभांड तथा हड़प्पा से प्राप्त मृणभांडों से साम्यता रखते हैं, जबकि कोटदीजी से प्राप्त बाद के मृणभांड हड़प्पा के मृणभांडों से साम्यता रखते हैं। इसी प्रकार कालीबंगन की खुदाई दर्शाती है कि वहाँ हड़प्पा काल से भी पूर्व बस्तियाँ थीं और उनके मृणभांड आमरी और कोटदीजी से प्राप्त मृणभांडों से साम्यता रखते हैं, जबकि कालीबंगन के बाद के भवन निश्चिततः हड़प्पा सभ्यता के ही अंग थे। उपरोक्त तथ्यों के आधार पर ये मानना कठिन हो जाता है कि हड़प्पा सभ्यता कुल्लीनाल या झोप संस्कृतियों से विकसित हुई थी। पृष्ठ चौदह, दो दशमलव तीन दशमलव दो, द्वितीय विचारधारा। उद्गम के संबंध में एक दूसरे विचार के अनुसार हड़प्पा सभ्यता को आमरी सभ्यता की प्रच्छाया बताया गया है। इस विचार के अनुसार आमरी में पहले शहरी सभ्यता उत्पन्न हुई और फिर मानव धीरे धीरे अन्य बस्तियों की खोज करते आगे बढ़ा। इस संदर्भ में पुराविद कासल ने पूर्व हड़प्पा काल से बाद के हड़प्पा काल तक भौगोलिक स्तरीकरण निश्चित किया है।
आमरी बस्तियों में मृणभांड बिना चाक की सहायता के हाथ से बने हुए तथा धातु चिन्ह अत्यल्प हैं, किंतु बाद के स्तर में अलंकृत भांड तथा बिना पकी हुई मिट्टी की ईंटों से बने भवन मिलते हैं। इसके अलावा खुदाई से पता चलता है कि आमरी सभ्यता की कुछ विशिष्ट परंपराएँ हड़प्पा सभ्यता की परंपराओं से मेल खाती हैं। उपरोक्त ज्ञान के बावजूद भी हड़प्पा सभ्यता और प्रारंभिक आमरी सभ्यता के बीच संबंध नहीं बैठाया जा सकता है। हालाँकि आमरी के मृणभांड हड़प्पा के नगर प्राचीर के चारों तरफ़ पाए गए हैं। मोहनजोदड़ो के निचले स्तर में अवश्य बलूचिस्तान की सभ्यता का प्रभाव मिलता है, न कि आमरी सभ्यता का। अतः तात्विक दृष्टि से कहा जा सकता है कि आमरी सभ्यता से हड़प्पा सभ्यता का विकास नहीं हुआ था। दो दशमलव तीन दशमलव तीन तृतीय विचारधारा। उद्गम से संबंधित एक अन्य विचार के अनुसार हड़प्पा और मोहनजोदड़ो से प्राप्त संरचनाओं का संबंध ईसा पूर्व सातवीं सहस्राब्दी में अनातोलिया के कैटल हुयुक तथा बलूचिस्तान के जेरिको और साथ ही सुमेरिया के उदाहरणों के साथ संबंधित किया जा सकता है। अनातोलिया नगर में घुसपैठियों से रक्षा के लिए नगर के चारों ओर सीढ़ियों की श्रृंखला सी उठा दी गई है। इस नगर के लोग मृणभांडों का प्रयोग जानते थे तथा प्रस्तर प्रतिमाओं की पूजा करते थे। जेरिको में एक अति विशिष्ट प्रस्तर प्राचीर से घिरा नगर मिला है। हालाँकि कैटल हुयुक और जेरिको के लोग प्रारंभिक कृषक समुदाय से संबंधित थे, फिर भी उन्होंने नागरिक जीवन के कुछ निश्चित अंग विकसित कर लिए थे। सुमेरियाइयों ने मंदिर तथा मिट्टी के ईंटों से बने जिग्गुरात बनाए, जो कि कृत्रिम पर्वतों की भांति दिखते थे। इसी प्रकार सिंधु सभ्यता के स्थलों के भी दो भाग हैं, एक शहर का उठा हुआ भाग तथा दूसरा निचले स्तर में स्थित नगर। लेकिन इन समानताओं के बावजूद भी ये सिद्ध नहीं किया जा सकता है कि हड़प्पा सभ्यता किसी निश्चित नगरीय सभ्यता से प्रभावित रही हो। दो दशमलव तीन दशमलव चार चतुर्थ विचारधारा। उद्गम से संबंधित एक अन्य विचार के अनुसार सिंधु सभ्यता सुमेर सभ्यता की ऋणी है। सुमेर सभ्यता और सिंधु सभ्यता के मध्य निश्चित संबंधों की जानकारी है। गिलगामेश आकृति, एनकिडू, सांड मानव, मुद्राओं और मृणमूर्तियों में गोदी बाड़े के चिन्ह, भारतीय तट को मेसोपोटामिया में मेलहू की संज्ञा का मिलना आदि मेल हमें प्राप्त होते हैं। लेकिन हमें मालूम है कि इन संबंधों के बावजूद भी सिंधु नागरिकों ने सुमेरियाइयों से अपने विकास तथा उत्तरजीविता के संबंध में कुछ विशिष्टता नहीं प्राप्त की या कुछ खास नहीं सीखा। पृष्ठ पंद्रह। उदाहरण के लिए हम कह सकते हैं कि सुमेरियाइयों की उत्कृष्ट सिंचाई व्यवस्था तथा उच्च कोटि की कलाकृतियों को जानने या अपनाने के प्रमाण हमें नहीं मिलते हैं। इन सबसे प्रमुख ये बात है कि सिंधु लिपि की पश्चिम एशिया की किसी भी लिपि से संबद्धता नहीं मिलती है।
अर्थात ये सुमेर की लिपि से बिल्कुल भिन्न है। हम केवल ये मान सकते हैं कि पश्चिम एशियाइयों और सिंधु सभ्यता के मध्य संबंध थे, लेकिन ये संबंध सैंधव सभ्यता के मूल में नहीं थे। इसके अतिरिक्त सिंधु सभ्यता के एक स्टेटाइट सभ्यता थी, जबकि सुमेर की सभ्यता में स्टेटाइट के कुछ ही दाने मिले हैं। दो दशमलव तीन दशमलव पाँच पंचम विचारधारा। उद्गम से संबंधित एक अन्य महत्वपूर्ण विचार के अनुसार हड़प्पा सभ्यता सिंधु घाटी के अंदर चलने वाली एक दीर्घकालीन विकास प्रक्रिया का परिणाम है। सिंधु सभ्यता के अनेक लक्षणों का मूल हमें वहीं प्राप्त आरंभिक स्तर की ग्रामीण संस्कृतियों से मिलता है। सिंधु सभ्यता का निचला स्तर निश्चित रूप से हड़प्पा सभ्यता की प्रस्तावना के रूप में एक लंबे काल से चलने वाली स्थानीय कृषि और तकनीकी का प्रमाण प्रस्तुत करता है। इस विचार के पीछे अन्य तथ्य भी हैं। उस काल में नगर की समकोणीय संरचना की योजना पश्चिम एशिया की किसी भी स्थान में नहीं मिलती है। पश्चिम एशिया के साथ व्यापार भी ये इंगित करता है कि हड़प्पा सभ्यता में अत्यंत उच्च कोटि का विकसित माल बनता होगा और अवश्य ही विकास के इस स्तर को प्राप्त करने में दीर्घकालीन समय लगा होगा। इसके अलावा हाल की पुरातात्विक खुदाइयाँ भी बहुत सी पुरा हड़प्पीय और विकसित हड़प्पीय बस्तियों के मध्य निरंतरता को बताती हैं। इस संदर्भ में चन्हुदाड़ो का उदाहरण दिया जा सकता है, जो मन के बनाने वालों का केंद्र रहा था। यहाँ हमें संस्कृति की निरंतरता प्राप्त होती है। यद्यपि बलूचिस्तान में अनेक स्थलों और कालीबंगन में हड़प्पा पूर्व बस्तियों के अवशेष मिले हैं, तथापि उनमें और हड़प्पा संस्कृतियों के स्थलों में कोई बहुत स्पष्ट संबंध दिखाई नहीं देता। यद्यपि संभव है कि हड़प्पा सभ्यता का विकास इन्हीं देशज बस्तियों से हुआ हो। सिंधु सभ्यता के निर्माता किस समुदाय से संबंधित थे, इसे निश्चित करना वर्तमान में टेढ़ी खीर है। फिर भी प्राचीन नर कंकालों का अध्ययन कर पुराविदों ने इस सभ्यता में प्रोटो ऑस्ट्रेलायड, भूमध्य सागरीय मंगोल तथा अल्पाइन प्रजातियों के मानवजन के निवास करने को प्रमाणित किया है। पृष्ठ सोलह। स्वमूल्यांकित प्रश्न। कृपया निम्नांकित प्रश्नों के समक्ष सत्य अथवा असत्य लिखिए। एक, आमरी के मृणभांड मोहनजोदड़ो के नगर प्राचीर के चारों तरफ़ पाए गए। उत्तर, असत्य। दो, कालीबंगन की खुदाई दर्शाती है कि वहाँ हड़प्पा काल से भी पूर्व बस्तियाँ थीं। उत्तर, सत्य। तीन, मेसोपोटामिया में भारतीय तट हड़प्पा सभ्यता को मेलुह्य की संज्ञा दी गई थी। उत्तर, सत्य। चार, सिंधु सभ्यता एक स्टेटाइट सभ्यता थी। उत्तर, सत्य। पाँच, सिंधु सभ्यता में प्रोटो ऑस्ट्रेलाइड भूमध्य सागरीय मंगोल तथा अल्पाइन प्रजातियों के साक्ष्य मिले हैं। उत्तर, सत्य। दो दशमलव चार, सिंधु सभ्यता की निरंतरता। सिंधु संस्कृति की निरंतरता भारतीय सभ्यता के धार्मिक, सामाजिक या सार्वजनिक तथा आर्थिक जीवन में दिखाई देती है। तथ्यों और तार्किक विश्लेषण द्वारा इस निरंतरता को स्पष्ट किया जा सकता है।
दो दशमलव चार दशमलव एक धार्मिक जीवन में निरंतरता। एक, सिंधु घाटी से प्राप्त अनेक मुद्राओं में सिंधु देवताओं को अर्धमानव, अर्धपशु की आकृति में अंकित किया गया है। इसी प्रकार की कल्पना हमें पौराणिक नरसिंह अवतार में भी मिलती है। दो, हड़प्पा सभ्यता की योगी की मूर्ति को शिव पशुपति का रूप माना गया है। मूर्ति के चारों ओर जानवर हैं। पशुपति, आकृति ध्यान मग्न, योगेश्वर। तीन मुखों का संबंध बाद की तीन आँखों की कल्पना से मालूम पड़ता है और लंबी शिरोभूषा के साथ तीनों सिंगों ने आगे चलकर त्रिशूल का रूप धारण कर लिया होगा। लिंगों की प्राप्ति से ये मिलान और भी सबल हो जाता है क्योंकि शिव वर्तमान में सर्वत्र लिंग रूप में ही पूजित हैं। तीन, सिंधु घाटी से मातृदेवी की मूर्तियाँ भी पर्याप्त मात्रा में मिली हैं। मातृदेवी को बाद के देवताओं की अर्धांगिनियों या मातृकाओं के रूप में संभवतः पूजने की परंपरा चल निकली। योनि पूजा सिंधु सभ्यता की विशिष्टता है, जो आगे चलकर हिंदू तंत्रवाद और बौद्ध तंत्रवादियों की पूजा की विशिष्ट अंग रही है। शक्ति पूजा के रूप में ये लोकप्रिय है। चार, सिंधु सभ्यता का पवित्र कुबड़युक्त बैल वर्तमान में भी शिव के वाहन नंदी के रूप में पवित्र और सर्वत्र पूज्य माना जाता है। पृष्ठ सत्रह। पाँच, प्रकृति की पूजा सिंधु घाटी के धर्म की निरंतरता है। आज भी सिंधु मोहरों में दर्शाए गए वृक्ष, पीपल, बबूल, जीवन वृक्ष आदि की पूजा होती है। सर्प या नाग देवता भी सिंधु मोहरों में मिलता है, जिसने ऐतिहासिक काल में विभिन्न वंशों के चिन्ह के रूप में कार्य किया और जो नाग आदि वंशों के नाम से प्रसिद्ध हुए। आज भी गाँवों में सर्प देवता के मंदिर दिख जाते हैं। छह, सिंधु घाटी से प्राप्त ताबीज और मंत्र तंत्र पर विश्वास आज भारतीय सामाजिक व्यवस्था में बना हुआ है। पवित्र स्वास्तिक चिन्ह का प्रयोग भी सिंधु घाटी में मिलता है। सात, जल पूजा और सामूहिक स्नान का महत्व सिंधु सभ्यता से अब तक बना हुआ है। बहुत संभव है कि भारतीय धर्म ग्रंथों की प्रलय की कहानी हड़प्पा सभ्यता की बाढ़ से ली गई हो। आठ, एक दाढ़ी युक्त तथा जटायुक्त पुरुष की नग्न मृण मूर्ति जिसमें पुरुष सीधे खड़ा है, पैर सटे हुए नहीं, वरन दूर दूर हैं तथा हाथ बगलों के समानांतर परंतु उन्हें छूते नहीं हैं। बाद के जैन साधुओं की कायोत्सर्ग मुद्रा से मिलता है। दो दशमलव चार दशमलव दो सार्वजनिक एवं सामाजिक जीवन में निरंतरता। एक, कुछ विद्वान सिंधु लिपि को ब्राह्मी लिपि का प्रतिरूप मानते हैं, किंतु इस विषय में निश्चित प्रमाण नहीं है। यदि ऐसा हो तो लिपि के क्षेत्र में भी निरंतरता माननी होगी। दो, नियोजित नगर विन्यास की कल्पना सिंधु सभ्यता से ही मानी जानी चाहिए। तीन, सिंधु नागरिकों द्वारा वस्त्र पहनने का तरीका भी महत्वपूर्ण है। मुद्राओं की आकृतियों से स्पष्ट होता है कि वहाँ पुरुषों द्वारा अंगरखे का प्रयोग इस प्रकार किया जाता होगा कि वो बाएँ कंधे को ढकता हुआ दाएँ कंधे के ठीक नीचे से निकलता था। इसी प्रकार से अंगरखे का प्रयोग आज भी रूढ़िवादी हिंदू के घर में देखा जा सकता है।
चार, द्यूत क्रीड़ा या पासे का खेल सिंधु घाटी की ही देन कही जा सकती है। पाँच, वीजी चाइल्ड के अनुसार सिंधु सभ्यता भवन निर्माण और उद्योग के साथ साथ वेशभूषा तथा धर्म में आधुनिक भारतीय संस्कृति का आधार है। छह, सौंदर्य प्रसाधन यथा चूड़ियाँ, हाथीदांत की कंघियाँ, पाउडर, होठों का रंगना आदि सिंधु सभ्यता की निरंतरता मानी जा सकती है। सात, सिंधु सभ्यता से बृहत परिमाण में मिट्टी के खिलौने मिले हैं। ऐसे ही खिलौनों का प्रयोग बच्चों द्वारा आधुनिक भारतीय गांवों में किया जाते देखा जा सकता है। पृष्ठ अठारह, दो दशमलव चार दशमलव तीन, आर्थिक जीवन में निरंतरता। एक, कपास का प्रयोग सिंधु सभ्यता से निरंतर मिलता है। दो, आधुनिक मुर्गी का पूर्व रूप हड़प्पा सभ्यता में देखा जा सकता है। तीन, सिंधु सभ्यता का प्रमुख खाद्यान्न गेहूँ आज भी उत्तर भारत का प्रमुख खाद्यान्न है। चार, सिंधु सभ्यता के बाट बटखरे सोलह अथवा उनके गुणज भार के हैं। आज भी नाप तौल के लिए सोलह अथवा इसके गुणज की इकाइयाँ प्रयुक्त होती हैं। पाँच, कुम्हार का चाक, छकड़ा, इक्का और नावें आज तक देखी जा सकती हैं। ये सिद्ध नहीं किया जा सकता कि सिंधु सभ्यता की कौन कौन सी विशेषताएँ बाद में भी अपनाई गईं, पर इतना ज्ञात है कि आर्यों की पाचन शक्ति अत्यधिक थी। उन्होंने आगे चलकर अनेक विदेशी समूहों को आत्मसात कर लिया था। स्वयं अनार्यों को भी उन्होंने अपनी जाति व्यवस्था में स्थान दे दिया था। अतः ये असंभव नहीं कि आर्यों ने सिंधु सभ्यता से पर्याप्त मात्रा में विचार ग्रहण किए हों। दो दशमलव पाँच सिंधु सभ्यता की विशेषताएँ। सिंधु सभ्यता एक विशिष्ट वातावरण में मानव जीवन के एक सर्वांगपूर्ण समायोजन का प्रतिनिधित्व करती है। ये सभ्यता काल की कसौटी में खरे उतरी है और आधुनिक भारतीय संस्कृति के लिए आधार प्रस्तुत करती है। इसकी कुछ प्रमुख विशेषताएँ इस प्रकार हैं। एक, सिंधु सभ्यता तृतीय कांस्य काल की सभ्यता है। हालाँकि अधिक वस्तुएँ नहीं मिली हैं, फिर भी जो वस्तुएँ मिलती हैं उनसे इस सभ्यता में कांस्य काल की सर्वोत्कृष्ट विशेषताएँ परिलक्षित होती हैं। इस संदर्भ में मोहनजोदड़ो की कांस्य नृत्यकी का उदाहरण दिया जा सकता है। दो, ये सभ्यता नगरीय और व्यापार प्रधान है। इसके अंतर्गत सिंधु नागरिकों ने आश्चर्यजनक उन्नति की थी। उन्हें नागरीय जीवन की अगणित सुविधाएँ प्राप्त थीं। विशाल नगरों, पक्के भवनों, सुव्यवस्थित सड़कों, नालियों और स्नानागारों के निर्माता, सुदृढ़ शासन पद्धति और धार्मिक व्यवस्था के व्यवस्थापक तथा आंतरिक उद्योग धंधों और विदेशी व्यापार के संगठनकर्ता सिंधु निवासियों की इस चतुर्दिक अभ्युन्नति के पीछे साधना और अनुभव की एक सुदीर्घ परंपरा थी। इसलिए सिंधु प्रदेश की सुख शांति और विलासिता को देखते हुए कहा गया है कि यहाँ का साधारण नागरिक सुविधा और विलास का जिस मात्रा में उपभोग करता था, उसकी तुलना समकालीन सभ्य संसार के अन्य भागों से नहीं की जा सकती है।
पृष्ठ 19। तीन, सिंधु सभ्यता में खाद्य अतिरेक की उपलब्धता थी, व्यापार वाणिज्य का उच्च स्तर था, उन्हें लिपि की जानकारी थी, वे अपनी आवश्यकता के पदार्थों के लिए सक्रिय वाणिज्य।